नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। आप सभी कैसे हैं मुझे ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। काफ़ी दिनों बाद आपको मेरी आवाज़ सुनने को मिलेगी, कुछ टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि अब लगातार आपके लिए फर्स्ट ग्रेड से रिलेटेड, सेकंड ग्रेड से रिलेटेड टॉपिक्स मैं यहाँ पर अपडेट करता रहूँ, आप लोगों के साथ में साझा करता रहूँ। मेरा जो स्टाइल है पढ़ाने का वो ये है कि इधर उधर की बात ना करके सिर्फ आपसे टॉपिक से रिलेटेड बात की जाए। तो यहाँ पे आज मैं जो नीति निदेशक तत्वों की जो बातचीत करने जा रहा हूँ, इसमें मैं किसी भी प्रकार के अनुच्छेद के बारे में बात नहीं करूँगा। नीति निदेशक तत्वों से संबंधित कुछ ऐसे प्रश्न परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, पूछे जाते रहे हैं या आगे आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, उनको लेकर मैं इस वीडियो में आपके साथ में जुड़ा हूँ। तो कोशिश करिएगा चैनल पर दोबारा से आने की, अपने दोस्तों को लाने की और एक अच्छा स्टडी मटेरियल कम समय में आपको मिले यहाँ पर, उसके लिए मुझे मोटिवेट करते रहें। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूँ कि देखिए नीति निदेशक तत्व जो हैं इनके बारे में बात करें तो नीति निर्देशक तत्व जो हैं इनको हम इंग्लिश में कहते हैं DIRECTIVE Principles. क्या कहते हैं? DIRECTIVE Principles. अब देखिए डायरेक्टिव, डायरेक्शन, ये वर्ड आपको सिमिलर लगेंगे, ठीक है। तो डायरेक्टिव जो शब्द है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसका कुछ ना कुछ यहाँ पर अर्थ है। जैसे हमने पढ़ा होगा कि भाई अभी तक आपने नीति निर्देशक तत्वों को कई बार पढ़ा होगा, ठीक है, मेरी कोशिश कुछ अलग रहती है। नीति निर्देशक तत्वों के बारे में हमने ये पढ़ा होगा कि इन्हें न्यायालय लागू नहीं कर सकता, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये इन्हें वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है, ठीक है, संविधान से किसी भी प्रकार की शक्ति इन्हें प्राप्त नहीं है। राज्य इन्हें लागू करेंगे, राज्य इन्हें लागू करेंगे अपनी इच्छा के अनुसार, ठीक है, अपनी सुविधा के अनुसार राज्य इन्हें लागू करेंगे। तो नीति निर्देशक तत्व दरअसल में इनको डायरेक्टिव, DIRECTIVE Principles क्यों कहा गया है? क्योंकि देखिए दोस्तों, संविधान में ये एक मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में काम करते हैं। किस सिद्धांत के रूप में काम करते हैं? मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में काम करते हैं संविधान के अंतर्गत। इसीलिए आपको इंग्लिश में इसका जो वर्ड मिलता है DIRECTIVE Principles, DIRECTIVE Principles, ठीक है, एक मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में ये संविधान में कार्य करते हैं। आइए अब इनकी कुछ छोटी-मोटी बातें, सामान्य जानकारी ले लेते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में ये वर्णित है? तो भाग चार में वर्णित है, किसी प्रकार का कोई संशय नहीं है। अनुच्छेद भी आपसे पूछ लिए जाते हैं तो 36 टू 51 यानी 36 से 51 में इनका वर्णन है। अब देखिए, भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से 51 के बीच में वर्णित है। इन सभी अनुच्छेदों को मैं आपको एक एक करके अच्छे तरीके से समझा दूंगा, उसमें क्या पॉइंट है वो भी मैं समझा दूंगा आगे आने वाली वीडियोस में। किस देश से लिया गया, ये सामान्य प्रश्न है, आयरलैंड से लिया गया।
ठीक है, अब देखो नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन भाग चार में है, छत्तीस से इक्यावन में है, आयरलैंड से लिया गया। नीति निर्देशक तत्व जो हैं ये हम बता दें आपको कि भारत और आयरलैंड, एक तो आयरलैंड से हमने ले लिया, आयरलैंड में ये व्यवस्था थी, और एक कौन से देश में व्यवस्था हो गई ये? भारत में। भारत और आयरलैंड को छोड़कर विश्व के किसी भी अन्य देश में इस प्रकार की संविधान में व्यवस्था नहीं है। नीति निदेशक तत्व जो हमारे दिए हुए हैं 36 टू 51, ये केवल और केवल विश्व में दो ही देशों में मिलते हैं, एक आयरलैंड से, और आयरलैंड से हमने इनको ले लिया भारत के अंदर, तो दो ही देश ऐसे हैं। ठीक है, ऐसे कुछ पॉइंट्स से मैं आपसे रूबरू होता जाऊंगा। इनका जो उद्देश्य है या महत्व है, हम इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। महत्व कह लीजिए, उद्देश्य कह लीजिए, सही दरअसल में इनको उद्देश्य हम कह सकते हैं कि नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य क्या है। देश में वास्तविक रूप से सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र स्थापना करना, या फिर हम कह सकते हैं कि देश में, भारत में वास्तविक रूप से सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना उद्देश्य है किसका? नीति निर्देशक तत्वों का, DIRECTIVE Principles का, DIRECTIVE Principles का। दरअसल में जब संविधान का निर्माण हो रहा था, क्या हो रहा था? संविधान का निर्माण हो रहा था, तो निर्माणकर्ताओं के दिमाग में ये था कि भारत में राज्य तो स्थापित होना चाहिए, राज्य तो स्थापित होना चाहिए, लेकिन कैसा राज्य स्थापित होना चाहिए? कल्याणकारी। कैसा राज्य? कल्याणकारी राज्य स्थापित होना चाहिए। ये किसका मानना था? जो भी संविधान में उस समय पे निर्माता थे उनका ये मानना था कि राज्य की स्थापना तो हम करने जा रहे हैं, लेकिन वो कैसा स्टेट होना चाहिए? फेयरवेल, यानी कल्याणकारी राज्य। ठीक है, अब देखो कल्याणकारी राज्य की भी हमने बात कर ली, और ये किस देश से लिए गए, इनका उद्देश्य क्या है, कौन से भाग में है, किस अनुच्छेद में है, ये हमने यहाँ पे बातचीत कर ली। अब देखो निर्देशक तत्वों को संविधान में एक मार्गदर्शक सिद्धांत, मैंने आपको बोला DIRECTIVE Principles के रूप में अपनाया, जिनका क्रियान्वयन राज्यों की इच्छाओं पर, राज्यों की सुविधा, सुविधा अनुसार छोड़ दिया गया है। ठीक है, अब इन निर्देशक तत्वों की कुछ सीमाएं भी हैं क्या? जी हाँ, सीमा भी है। नीति निर्देशक तत्वों को वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है, न्यायालयों द्वारा इन्हें लागू नहीं किया जा सकता। इन्हें लागू कौन करेंगे? स्टेट करेंगे, राज्य करेंगे। कौन करेंगे इन्हें लागू? राज्य करेंगे। न्यायालय लागू नहीं करेगा, वैधानिक शक्ति इन्हें प्राप्त नहीं है। ये इसमें क्या है? कुछ सीमाएं हैं नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित।
कि इन तत्वों को न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, इन्हें वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है। ठीक है, अब कोई भी यदि राज्य है वो कोई कानून बना रहा है, हम ये कह सकते हैं कि राज्य है वो राज्य सरकार के अंतर्गत किसी भी प्रकार का कानून का निर्माण कर रहे हैं, तो कानून निर्मित करते समय ध्यान दीजिएगा इन तत्वों का प्रयोग करना राज्य का क्या होगा, कर्तव्य होगा। राज्य का क्या होगा, कर्तव्य होगा कि वो जब कोई भी कानून बनाए राज्य सरकार, तो इन नीति निर्देशक तत्वों को वो इनके ऊपर ध्यान दें, इन तत्वों का प्रयोग करें ताकि कल्याणकारी राज्य की क्या हो सके, स्थापना हो सके। इस पॉइंट को भी हमें ध्यान में रखना है। ठीक है, अब संविधान निर्माण के समय जिस भी प्रकार की आर्थिक और प्रशासनिक जितने भी संसाधन थे, सीमित थे या असीमित थे, उनको लेकर नीतिगत तत्वों के लिए उन सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं का एकीकरण होने के साथ ही समान नागरिक सहमति बनाना भी संभव नहीं था। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए नीति निर्देशक तत्वों को वाद योग्य नहीं बनाया गया। किसी भी प्रकार की इसके अंतर्गत हम कह सकते हैं कि न्यायालय में कार्रवाई नहीं होगी, इनकी कोई भी सुनवाई की व्यवस्था इसके अंतर्गत नहीं कही गई। लेकिन अब सब्जेक्ट ये आया कि इनका जो क्रियान्वयन है वो राज्यों के ऊपर छोड़ दें, ठीक है, कि इनका क्रियान्वयन राज्यों के ऊपर छोड़ दें ताकि वो इनको इम्प्लीमेंट कर सके अपनी सुविधा के अनुसार। ठीक है, इसीलिए के टी शाह ने एक बहुत महत्वपूर्ण एक आ, कहा था, बात कही थी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसे चेक हैं जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किए जाते हैं। ये किसने कहा? के टी शाह ने कहा। आगे मैंने महत्वपूर्ण परीक्षा भी प्रश्नों में इसको समाहित भी किया है। देखो कुछ प्रश्न भी देख लीजिए। अब राज्य के नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। ये किसने कहा? के टी शाह ने। के टी शाह ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के लिए कहा। और ये प्रश्न काफी बार पूछा जाता है, ध्यान में रखिएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य स्थापना की बात की गई है? तो भाग चार में नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत। नीति निर्देशक तत्वों को किस देश से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। ध्यान दीजिएगा, विश्व में केवल दो ही देश हैं, आयरलैंड और भारत, जिसमें इस प्रकार की व्यवस्था की गई है। आयरलैंड से हमने इन्हें लिया है। नीति निर्देशक तत्वों को संविधान की आत्मा किसने कहा? यह प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। तो जी ऑस्टिन या ग्रेनवाइल ऑस्टिन का नाम यहाँ पे आता है कि इन्होंने इसे संविधान की आत्मा कहा। ठीक है, अब नीति निदेशक तत्वों में जो अनुच्छेद 36 है, क्या है? अनुच्छेद 36, 36 से ही शुरू होते हैं। तो 36 में मैं आपको एक बात बता दूं कि वहाँ पर राज्य शब्द का अर्थ दिया गया है। वही राज्य शब्द का अर्थ भाग तीन में अनुच्छेद 12 में है, ठीक है। तो अनुच्छेद 36 में राज्य शब्द का अर्थ दिया गया है। इन सभी अनुच्छेदों की हम एक एक करके आगे आने वाली वीडियोस में चर्चा कर लेंगे। तो दोस्तों, नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित कुछ यहाँ पे फैक्ट थे, परीक्षा उपयोगी सामान्य है मैं जानता हूँ, लेकिन आपको बताना आवश्यक थे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करिएगा, वापस चैनल पर जुड़ जाइए, अपने हर ग्रुप में शेयर कर दीजिए कि राजनीति विज्ञान से संबंधित जितने भी विद्यार्थी हैं चैनल पर लगातार विजिट करें, वीडियोस मिलेंगे, फर्स्ट ग्रेड से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे, सेकंड ग्रेड एसएसटी से संबंधित विषयों के आपको वीडियोस मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.